नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। दोस्तों, हमारे गार्डन के अंदर कितने ही फूल वाले पौधे क्यों ना हो, अगर उनके अंदर खुशबू ना हो तो हम उनकी तरफ उतना जल्दी अट्रैक्ट नहीं हो पाते जितना हम खुशबूदार फूलों की तरफ तुरंत ही अट्रैक्ट हो जाते हैं। बेला और मोगरा जो है इन खुशबूदार फूलों में अपना प्रमुख स्थान रखते हैं। इनके जो फ्लावर्स होते हैं ये अलग-अलग कई सारी वैरायटीज़ में आते हैं। इनकी अरेबियन वैरायटीज़ जो होती है, एक रोजी, अ, मोगरा भी आता है जो कि मेरे पास है, वो अभी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। तो ये बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करता है और साथ ही साथ जो है अलग-अलग वैरायटीज़ के अंदर मिलने वाला ये प्लांट जो है साल भर जो है आपके गार्डन को फूलों से और खुशबू से भर कर रखता है। मेरे पास अभी ये जो वैरायटी आप लोगों के सामने दिख रही है ये देशी वैरायटी है। इसकी सिंगल पेटल के छोटे-छोटे से फ्लावर्स आते हैं, लेकिन इन छोटे-छोटे फ्लावर्स के अंदर जो खुशबू है वो छोटी नहीं है, वो बहुत बड़ी है। इसके पास से गुजर जाने के बाद जो है ये बिल्कुल सुगंध से जो है भर देता है आपको। दूसरी वैरायटी जो मेरे पास है इस तरीके से रोज़ के जैसे, जैसे छोटा वाला आपका रोज़ खिलता है बिल्कुल उसी तरीके से फ्लावर्स खिलते हैं इसके अंदर। और अभी बहुत सारे फ्लावर्स देखिए इसके खिल खिल के जो है वो बंद हो चुके हैं। जैसे ही इनके फ्लावर्स खिल जाएं आप इनको जो है इस तरीके से जो है तोड़कर निकालते जाइए, क्योंकि है क्या कि अगर ये प्लांट के अंदर बने रहेंगे तो ये टिप्स जो है, चूँकि ये इसके फ्लावर्स जो हैं बिल्कुल टिप के ऊपर लगते हैं, अगर ये फ्लावर टिप आप तोड़ते नहीं हैं तो ये नीचे से न्यू ग्रोथ नहीं करता है और न्यू ग्रोथ अगर नहीं करेगा तो नए फ्लावर्स भी नहीं दे पाएगा। तो जितने भी फ्लावर्स आपके डेड होते जाएं सभी को आप जो है कैंची से या फिर हाथ से जैसे भी आपसे हो सके आप जो है तोड़ तोड़ के निकालते जाइए। मैं तो ऐसे तोड़ता जाता हूँ और इसी तरीके से जो है पॉट के अंदर ही डाल देता हूँ, क्योंकि ये सड़कर जो है डिकम्पोज होके बहुत अच्छी खाद बन जाते हैं जो नाइट्रोजन का अच्छा सोर्स होता है। तो ये दो वैरायटीज आप लोगों ने देख ली मेरे गार्डन के अंदर जो है बेला और मोगरा की। इसके अंदर अगर आप फ्लावर बड को गिनने बैठेंगे तो कुछ नहीं तो कम से कम हज़ार फ्लावर्स तो जो है एक बार इसके अंदर खिलने ही वाले हैं। अभी मैंने इसकी बहुत सारी टिप्स को नहीं कट किया है इस वजह से क्योंकि अभी इसमें बहुत सारे फ्लावर्स खिलना बाकी हैं। इस प्लांट की बात अगर करी जाए तो इसको जो है डायरेक्ट सनलाइट पसंद होती है। मिनिमम जो है चार से पाँच घंटे की डायरेक्ट सनलाइट में आपका ये प्लांट होना ही चाहिए अगर ये पॉट के अंदर लगा है। साथ ही साथ जो है इसको मिट्टी जो चाहिए वो बेड ड्रेन होनी चाहिए, साथ ही साथ मॉइस्चर और न्यूट्रिएंट से भरपूर भी होनी चाहिए। मिट्टी जो बनाइए उसमें एक भाग मिट्टी, एक भाग रेत और एक भाग कंपोस्ट आप मिलाकर सॉइल मिक्सचर को प्रिपेयर कीजिए। और साथ ही साथ अगर आप कंपोस्ट ले रहे हैं तो कंपोस्ट में आप कोशिश ये कीजिए कि आप वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट ही लीजिए, जिसमें इनको अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन जो है उपलब्ध हो पाए, क्योंकि आपका ये पौधा जो है नाइट्रोजन की वजह से इसके अंदर ग्रीनरी होती है और अच्छी ग्रोथ होती है।
अगली चीज़ जो है आपके इस पौधे के लिए मॉइस्चर की, मैंने पहले ही बता दिया, इसको अपनी पॉट के अंदर मॉइस्चर पसंद होता है। तो देखा जाए अगर तो आपको अपने पौधों की मिट्टी को चेक करके पानी देते रहना है। अगर जो है पानी आप ज़्यादा दे देंगे तो रूट रॉट की समस्या आ जाएगी। इस वजह से मिट्टी को चेक करिए और मिट्टी को चेक करने के बाद आप अपने पौधे को पानी ज़रूर दीजिए। अगर ओवर मतलब मॉइस्चर जो है वो ओवर है तो फिर आप पानी को अवॉइड कर सकते हैं। खाद की बात करी जाए तो जो आज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस भी करने वाले हैं, आपके इस पौधे का जो को जो मिट्टी पसंद होती है वो एसिडिक टू बेस, मतलब जो अम्लीय टू क्षारीय के बीच का एक जो है कड़ी जो होती है वो इसको अच्छी लगती है। मतलब पीएच जो है वो ना सात से बहुत कम होना चाहिए और ना ही सात से ज़्यादा होना चाहिए। इस तरीके की मिट्टी आपका ये पौधा पसंद करता है। साथ ही साथ इसको फास्फोरस और पोटेशियम की भी जो है इक्वल क्वांटिटी पसंद होती है। मतलब आप अपने इस पौधे को जितना फास्फोरस दे रहे हैं उतनी क्वांटिटी में ही आपको पोटेशियम देना भी ज़रूरी है। यहाँ पर आपके सामने जो मैंने खाद ले रखी है, इसमें सबसे पहले मैंने ये सीवीड का ग्रेनुअल फॉर्म लिया है। मतलब गोबर खाद तो कंपलसरी है जो हर तीसरे महीने आपको अपने इस पौधे को प्रोवाइड करना है, तो उसको मैं अलग से नहीं बताऊंगा, लेकिन जो एक्स्ट्रा मैं ऐड करता हूं वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। गोबर खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट आपको हर तीसरे महीने देना है। ये मैंने लिया है सीवीड ग्रेन्यूल, जिसके अंदर अच्छी मात्रा में माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। इसके अंदर आपके पौधे को जो है nitrogen, phosphorus, potassium, iron, magnesium, calcium, ये सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और अदर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो है उपलब्ध हो जाते हैं। और ये है आपका जो है बोन मील, जिसके अंदर फास्फोरस की अच्छी मात्रा होती है तथा ये आपका कैल्शियम और आयरन का भी सोर्स होता है, लेकिन क्वांटिटी थोड़ी होती है। अगली चीज़ जो मैंने ली है ये है banana peel powder. Banana peel powder जो है वो केले के छिलकों को सुखाकर पीस कर तैयार किया जाता है। तो ये मैंने ले रखा है जो पोटेशियम का बहुत ही अच्छा सोर्स है। किसी भी फ्लावरिंग प्लांट की खिलने में जो है पोटेशियम का अहम योगदान होता है, इस वजह से मैंने इसको ऐड किया है। और साथ ही साथ ये है एप्सम सॉल्ट, जिसके अंदर जो है मैग्नीशियम सल्फेट की मात्रा होती है। मैग्नीशियम और सल्फर की अच्छी मात्रा आपके पौधे को इससे मिल जाएगी। तो ये बैलेंस फॉर्म जो मैंने तैयार किया है यही मैं अपने पौधे को प्रोवाइड करूंगा। गोबर खाद मैं आप लोगों को नज़दीक से दिखा देता हूँ, काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में जो है मेरे इस गमले के अंदर ऑलरेडी जो है मौजूद है। और ये जो खाद मैंने तैयार की है, मतलब ये जो मिक्सचर मैं तैयार कर रहा हूँ, आप चाहें तो आ, मतलब आप लोग अगर चाहेंगे तो इसी तरीके के मिक्सचर में बनाकर जो है आप लोगों को प्रोवाइड कर सकता हूँ। लेकिन अब जो है मेरे पास थोड़ा टाइम की कमी हो जाएगी, वरना मैं सोच रहा था, मैंने कई बार ये आइडिया लिया कि जैसे बहुत सारे लोगों को ये चीज़ लोगों के साथ हो रही है कि वो अलग अलग तरह की खादों के बारे में नहीं जान पाते और हर पौधों के न्यूट्रिएंट्स की पूर्ति वो नहीं कर पाते हैं। तो मैंने कई बार सोचा कि जिस तरीके से मैं फर्टिलाइज़र तैयार करता हूँ, अगर मैं ये सारे जो सोर्सेज हैं जिनके थ्रू मैं ये फर्टिलाइज़र तैयार करता हूँ, जो अपने पौधों को उपलब्ध कराता हूँ, अगर मैं ये बनाकर जो है एक खाद जो है हर पौधे के लिए अलग अलग लोगों को उपलब्ध करा पाऊँ तो कितना अच्छा होगा। अगर आप लोग थोड़ा जैसे वीडियो को देखने के बाद अगर आपको ये लगता है कि वास्तव में अगर मुझे ये करना चाहिए तो मैं ज़रूर शुरू करूँगा। आप लोग बस एक बार कमेंट करके ये चीज़ बताइएगा कि क्या मुझे ये चीज़ करनी चाहिए। चलिए फ़िलहाल वो तो बाहर की चीज़ हो गई। तो ये मैंने देखिए बातों बातों में ही इसको मिक्स कर दिया मिट्टी के अंदर और अभी मैं इसको पानी नहीं दूंगा। सुबह जब मैं अपने पौधों को पानी दूंगा तो उसी के साथ जो है इसके अंदर ये घुल कर जो है आपके पौधे तक पहुंच जाएगा। अगर आप जो है अभी गर्मी का समय ज़्यादा है, इस वजह से मैं इसके अंदर मस्टर्ड केक नहीं इस्तेमाल कर रहा हूँ, वरना मार्च में जब मैंने इसको फर्टिलाइज़र दिया था तो मैंने सिर्फ गोबर खाद और मस्टर्ड केक डाला था, साथ में जो है थोड़ी सी सी वीड डाली थी। लेकिन इस बार मैंने मैं मस्टर्ड केक को रिप्लेस कर कर ये सारी चीज़ें डाली हैं। अगर आपको पसंद आए तो आप ये सारी चीज़ें जो हैं अभी आप अपने पौधे को प्रोवाइड कर सकते हैं। साथ ही साथ लिक्विड फर्टिलाइज़र में एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताऊंगा, राख अगर आपके घर में निकलती हो सॉलिड फर्टिलाइज़र में तो वो थोड़ा थोड़ा एक एक चम्मच करके आप अपने बेला मोगरा में ज़रूर डालिए, कलियों से भर जाएगा आपका पौधा। और एक चीज़ और है, मतलब जो दाल का पानी धोने के बाद निकलता है उसको आप ले लीजिए और उस दाल के पानी को आप दोगुने पानी के अंदर मिक्स करके एज अ वाटरिंग अपने पौधे को जो है बेला और मोगरा के पौधे पौधे को प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये है वो खाद जिसको देने के बाद आपके बेला और मोगरा भी जो है वो कलियों से भर जाएंगे, साथ ही साथ जो है इनकी जो खुशबू है वो आपके घर आंगन में फैल जाएगी। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।